टाइम नवंबर 2004 का था, जब बावन साल का peter porco कोर्ट में कलरक लगा हुआ था। इसकी वाइफ जान मार्को चौवन साल की हो चुकी थी और वो एक डॉक्टर थी। इनका घर डेलमार्क न्यूयॉर्क में था, जहां पर ये दोनों ही रहा करते थे। इनकी शादी को करीबन 30 साल हो चुके थे और इनके दो बच्चे थे। 21 साल का क्रिस्टोफर, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ रोचेस्टर में आज के टाइम में अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर रहा था और वो वहीं पर अपनी यूनिवर्सिटी में ही रहा करता था। और दूसरा बेटा जोनाथन, जो कि 23 साल का हो चुका था और वो नेवी में ऑफिसर था। ज्यादातर वो अपने घर से बाहर ही रहा करता था अपनी जॉब के दौरान, और कभी-कभार जब उसकी छुट्टी हुआ करती थी वो अपने घर पर आता, अपने पिता के साथ अपना टाइम बिताता, अपनी माँ के साथ बिताता और जितनी भी छुट्टी उसे मिला करती थी उन सारी ही छुट्टियों को अच्छे से अपने पेरेंट्स के साथ, अपने भाई के साथ अच्छे से मना लेने के बाद वो वापस अपनी जॉब पर चला जाया करता था। और सभी लोग अपनी अपनी लाइफ में इसी तरह बिजी थे। उसके बाद टाइम आया 13 नवंबर 2004 का, जब बाकी दिनों की तरह पीटर सुबह सुबह उठता है और हर रोज की तरह ही अपना रूटीन अपनाने लगता है। उठते ही उसने सुबह सुबह अपने हाथ मुंह धोए, फ्रेश जाकर वो होता है। उसके बाद टूथब्रश करता है, नहाता है, धोता है, अच्छे से खाना वगैरह खा लेने के बाद अपना टिफिन उठाता है और अपने काम पर चला जाता है। अपने काम पर पहुंचकर वहां पर मौजूद उसके को-वर्कर्स उनके साथ थोड़ी देर तक बातें करता है और अपने काम पर लग जाता है। शाम तक काम कर लेने के बाद वो वापस घर पर आ गया। घर पर आकर उसने अपनी वाइफ को ये बात कही कि कल संडे होने वाला है और हम लोग अच्छे से अपना संडे एंजॉय करेंगे, तो क्यों न आज हम लोग मार्केट जाकर थोड़ी शॉपिंग कर लें। वो दोनों ही पति पत्नी मार्केट जा पहुंचते हैं और जो कुछ भी वो लोग संडे के लिए लेना चाहते थे उन सारी ही चीजों को लेकर वो वापस घर पर आ जाते हैं। संडे का पूरा ही दिन जिस तरह से उन लोगों ने प्लान किया था कि हम लोग ये करेंगे वो करेंगे, सारी ही चीजें बिल्कुल उसी तरह करते हैं। और उसके बाद सोमवार आ जाता है, जिस दिन दोबारा से पीटर को अपनी जॉब पर जाना था। जॉब पर वो लगभग 9-10 बजे तक पहुंच जाया करता था और आज करीबन 11 बज चुके थे, लेकिन अभी तक पीटर अपने काम पर नहीं आया था। उसके साथ जितने भी उसके सहकर्मी काम किया करते थे उन्होंने आपस में ही बातें करना शुरू किया कि आखिरकार आज पीटर काम पर क्यों नहीं आया, क्योंकि बड़ी ही मुश्किल से कोई ऐसा दिन होता होगा जिस दिन पीटर अपने काम पर ना जाता और छुट्टी कर लेता। और ऐसे में अगर उसे कुछ करना भी होता तो वो अपने बाकी साथियों को इस बारे में बता दिया करता था कि यार कल मैं आ नहीं पाऊंगा काम पर, क्योंकि इस इस तरह से मुझे घर पर काम है। लेकिन पिछले दिन तो ये बड़े ही अच्छे से ये बात बोल कर गया था कि हाँ ठीक है कल मिलते हैं, लेकिन आज तो ये काम पर आया ही नहीं। और इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में बात करते करते उनका जो सीनियर था वहां पर जज मौजूद था, जिसके साथ पीटर की काफी अच्छे से बना करती थी, उसने एक व्यक्ति से ये बात कही कि तुम जाओ जरा उसको चेक करके आओ कि क्या वो घर पर ही है और घर पर है तो क्या उसकी तबीयत खराब है या फिर उसे कोई और प्रॉब्लम है। वो व्यक्ति पीटर के घर पर जा पहुंचता है, वहां पर जाकर दरवाजे पर नॉक करता है कि क्या पीटर तुम घर के अंदर ही हो। उसने काफी सारी आवाजें लगाई लेकिन घर के अंदर से कोई भी रिप्लाई नहीं आया। तो उसने इसी तरह वहां पर खड़े खड़े जब उसका टाइम पास नहीं हो रहा था तो उसने दरवाजे को खोलने की कोशिश की कि हो सकता है दरवाजा खुला ही हो और वो घर के दूसरी तरफ कोई काम कर रहे हो। तो तभी वो दरवाजा खुल जाता है और उसे पता चलता है कि ये डोर तो पहले से ही अनलॉक था। लेकिन उसके दिमाग में ये बात भी आई कि घर का मेन दरवाजा वो लोग खुला क्यों छोड़ने लगे। इसी तरह की बातें सोचते सोचते वो दरवाजा खोलता है और पीछे की तरफ धकेल कर उसे दीवार को लगाने की कोशिश करता है, लेकिन ये दरवाजा दीवार तक नहीं पहुंच पा रहा था। जब उसने घर के अंदर घुसकर देखा और ये देखा कि आखिरकार इस दरवाजे के पीछे ऐसी क्या चीज है जो इसे पूरा अच्छे से नहीं खोलने दे रही है, तो उसने पाया कि यहाँ पर पीटर नीचे जमीन पर गिरा हुआ है, इसके सिर से काफी सारा ब्लड निकल रहा है और इसके ऊपर एक तेज धारदार हथियार से काफी बार वार किया गया है। नीचे फ्लोर पर खून के काफी सारे छींटे लगे हुए हैं और यहाँ पर पीटर ने अपनी जान गंवा दी है। वो उसकी पत्नी को भी अच्छे से जानता था। कभी कभार वो लोग बाहर डिनर पर जब जाया करते थे तो पीटर अपनी वाइफ के साथ वहां पर जाया करता था और उसके सारे ही सहकर्मी अपनी अपनी वाइफ के साथ अपने परिवार के साथ बाहर जब आया करते थे तो वो लोग आपस में एक दूसरे को जाना करते थे। और यहाँ पर पीटर की डेड बॉडी देखकर उसने उसकी वाइफ को आवाज लगाना शुरू किया। आवाज लगाते लगाते वो नीचे वाले फ्लोर पर जितने भी कमरे मौजूद थे उन सारे ही कमरों में घूम चुका था, लेकिन वहां पर उसकी पत्नी नहीं थी। तो वो फर्स्ट फ्लोर पर जा पहुंचता है और वहां पर जाकर जब वो पहले कमरे में घुसता है तो वहां पर कुछ भी नहीं था और जब दूसरे कमरे में वो घुसा तो वहां पर पीटर की वाइफ मौजूद थी और उसके सिर पर भी काफी सारे वार किए गए थे किसी तेज धारदार हथियार से, जिसके कारण इसकी भी काफी ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन थी। तो उसने तुरंत 911 के पास कॉल कर दिया और पुलिस वालों को पूरी की पूरी इस घटना के बारे में बताया कि जनाब मैं यहाँ पर आया था और यहाँ पर कुछ ऐसा हाल है। हाँ, नीचे मैंने पीटर को चेक किया, वो अपनी जान गंवा चुका है, लेकिन इसकी वाइफ यहाँ ऊपर इसके कमरे में मौजूद है और इसकी सांसें अभी भी चल रही है। तो आप लोग जल्द से जल्द एम्बुलेंस का प्रबंध कीजिए और यहाँ पर आ पहुंचिए। पुलिस वाले तुरंत वहां पर जा पहुंचते हैं, पीटर को जाकर चेक करते हैं, लेकिन डॉक्टर्स ने बिल्कुल साफ इनकार कर दिया कि ये तो अपनी जान काफी देर पहले ही गंवा चुका है। और दूसरी तरफ जब उसकी वाइफ के पास पहुंचते हैं तो उन्होंने देखा कि ये अभी भी सांस ले रही है, तो उन्होंने तुरंत उसे अपने साथ लिया और वो लोग उसे एम्बुलेंस में डालकर हॉस्पिटल ले जाते हैं। वहां पर जाकर उसका इलाज करने लगते हैं। सिर्फ और सिर्फ उसकी सांसें चल रही थी और हालत उसकी भी काफी ज्यादा खराब थी, क्योंकि इसके सिर पर एक तेज धारदार हथियार से हमला किया गया था और इसके शरीर पर कुल तीन हमले किए गए थे। दूसरी तरफ पीटर के शरीर को जब अच्छे से चेक किया गया उसका पोस्टमार्टम किया गया तो पता चला कि इसके शरीर पर भी करीबन 16 बार हमला किया गया है। पुलिस वाले उनके घर को चेक करने लगते हैं और उसमें उन्होंने पाया कि यहाँ पर घर में मौजूद अलार्म सिस्टम को अच्छे से तोड़ दिया गया है, कोई भी इसका ताकि यूज ना कर पाए। दूसरी तरफ घर में मौजूद फोन की लैंडलाइन को भी काट दिया गया है और यहाँ कंच की खिड़की को तोड़ा गया है, मानो अंदर किसी ने आने की कोशिश की हो और वो बंदा जिसने कि यहाँ पर ये सारा कांड किया वो इस खिड़की से ही आया होगा। बाद में इसने यहाँ पर चोरी करने की कोशिश की होगी और ये दोनों ही पति पत्नी जब जाग जाते हैं तो उन्होंने इसे मार डाला। लेकिन जब पुलिस वाले वहां पर और छानबीन करते हैं और चीजों को वहां पर ढूंढते हैं तो उन्होंने पाया कि पीटर का पर्स यहीं पर मौजूद है, उसकी वाइफ की जितनी भी ज्वेलरी मौजूद थी वो भी यहीं पर रखी हुई है। तो अब पुलिस वालों ने अंदाजा लगाना शुरू किया कि वो बंदा यहाँ पर सिर्फ चोरी करने के लिए आया था, लेकिन जब यहाँ पर उससे इतना बड़ा कांड हो गया तो वो शायद हो सकता है घबरा गया हो और उसके बाद उसने चोरी करने की अपने आइडिया को चेंज किया और उसके बाद यहाँ से वो भाग गया होगा। और धीरे धीरे कर पुलिस वाले और चीजों को जब यहाँ पर ढूंढ रहे थे तो उन्हें वो कुल्हाड़ी भी मिल जाती है जिससे कि इनके ऊपर हमला किया गया था। एक तेज धारदार हथियार से इनके ऊपर हमला किया गया था और वहां पर एक ऐसी कुल्हाड़ी मिल उन्हें जाती है जिसके ऊपर काफी सारा खून लगा हुआ था और पुलिस वालों ने पहचान लिया कि जरूर यही मर्डर वेपन है। ये सारी चीजें एक तरफ पुलिस कर ही रही थी कि दूसरी तरफ पीटर के बेटे क्रिस्टोफर का पुलिस के पास कॉल आता है। उसने ये सारी बात बताई कि सर मैं इस टाइम अपने शहर में नहीं हूँ, मैं अपनी यूनिवर्सिटी में मौजूद हूँ, मैंने ये खबर यहाँ पर न्यूज में देखी है और उसके बाद पता चला कि मेरे घर पर कुछ ऐसी हालत हो गई। जरा सुनिए उस एक्चुअल कॉल रिकॉर्डिंग को जो कि क्रिस्टोफर ने पुलिस वालों के पास की थी।
Hi, uh, my name is Chris Porco. I was just called by the Times Union saying that my parents were found dead this afternoon. Um, I was wondering if you had any information for me. Sorry if I'm
Hey, Chris, whereabouts are you?
I'm at school in Rochester, New York.
Okay, you're at, in Rochester?
Yeah.
Okay, and you're hearing from the Times Union?
Yeah, uh, they said my, my parents were found, um, I I guess, dead. I don't know. They didn't say how or anything.
So you will be here probably, you're going to go right to Albany Med?
I, I I don't know. What, I don't even know where my mom is, but
Yeah, she is at Albany Med.
okay. Do, do you know her condition? Uh, in
No, because I haven't talked to her. Let me give you my pager number.
Police वाले इस बारे में अंदाज़ा लगा रहे थे कि इसके पीछे कौन हो सकता है, क्योंकि एक तरफ तो उनका बेटा क्रिस्टोफर दूसरे शहर में एक यूनिवर्सिटी में अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर रहा है और उनका बड़ा बेटा नेवी में लगा हुआ है और उसे तो अभी भी नहीं पता चला होगा कि आखिरकार उनके माता-पिता के साथ क्या कुछ हो गया, क्योंकि वो अपनी ड्यूटी पर है और वहां पर जब वो ऑफ ड्यूटी होगा, वापस जाकर कुछ न्यूज़ वगैरह सुनेगा तब उसे पता चलेगा। और जब ये सारी चीजें चल ही रही थी तो पुलिस वालों को कुछ एक ऐसी चीजें मिलती हैं जिनसे उन्हें अंदाजा हो गया कि आखिरकार इसके पीछे असल में था कौन, क्योंकि पीटर की वाइफ को जब एम्बुलेंस में डालकर हॉस्पिटल पहुंचा दिया जाता है, पहले तो उनकी हालत काफी ज्यादा खराब थी, लेकिन बाद में उनकी हालत में थोड़ा-थोड़ा सुधार होने लगता है। अभी भी वो बोल नहीं पा रही थी, सिर्फ और सिर्फ इशारों से अपनी बातें बताने की कोशिश कर रही थी कि उसी टाइम जब पुलिस वालों ने अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान पीटर की वाइफ से ये बात पूछी कि क्या आप उसे पहचानती है जिनने कि आपके ऊपर हमला किया था, तो पीटर की वाइफ ने हाँ भरी। उसके बाद डिटेक्टिव ने ये बात जॉन से पूछनी शुरू की कि क्या हमला करने वाला आपके परिवार का है, तो जॉन ने इस बात पर भी हाँ भरी। और उसके बाद उन्होंने पूछना शुरू किया कि क्या आप दोनों के बीच, पति पत्नियों के बीच लड़ाई हुई थी जिसके कारण आपकी आपस में लड़ाई हुई और आपस में लड़ाई लड़ाई के चक्कर में ही एक दूसरे को आप लोगों ने चोटें मार दी। लेकिन इस बारे में पीटर की वाइफ ने बिल्कुल साफ इनकार कर दिया। और उसके बाद डिटेक्टिव ने ये बात पूछी कि क्या आपके ऊपर हमला करने वाला आपका बेटा है, तो इस पर भी पीटर की वाइफ ने हाँ भरी। और उसके बाद फिर से पुलिस वालों ने ये बात पूछी कि क्या हमला करने वाला आपका बड़ा बेटा था या फिर छोटा बेटा था, और छोटे बेटे का जब भी नाम आया तो उसकी माँ हाँ भरने लगती है। ये सारी चीजें पता चलते ही पुलिस वाले क्रिस्टोफर के पास जा पहुंचते हैं और उसे अपनी हिरासत में लेकर पूछताछ के लिए ले आते हैं। पूछताछ जब पुलिस वाले कर रहे थे तो क्रिस्टोफर ने साफ इनकार कर दिया कि जनाब ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो अपनी यूनिवर्सिटी में था, आखिरकार यहाँ पर मेरे माता पिता के ऊपर किसने हमला किया इस बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ। तो पुलिस वालों ने बताया कि बेटा जो तुम्हारे पिता हैं उन्होंने अपनी जान गंवा दी है, शायद इस बारे में तुम भी जानते होगे क्योंकि तुम्हारी माँ ने ही हमें ये सारी की सारी चीजें बताई हैं। हाँ, वो बोल नहीं पाई क्योंकि उनके मुंह पर काफी बुरे तरीके से उस कुल्हाड़ी से हमला किया गया था और इस हादसे में ही उनका जबड़ा भी टूट गया है। वो बोल कुछ भी नहीं पा रही हैं लेकिन इशारे अभी भी कर पा रही हैं। और इसी बीच पुलिस वालों को पता चलता है कि इसकी माँ कोमा में जा चुकी है, जिसने ये सारी बातें पुलिस वालों को बताई थी कि उनके साथ कुछ ऐसा ऐसा हुआ था। आज के टाइम में वो कोमा में जा चुकी थी, तो पुलिस वालों के पास कोई भी ऐसा सबूत नहीं बचा था जिससे वो लोग ये बात प्रूव कर पाए कि क्रिस्टोफर ने ही अपने माता-पिता के ऊपर हमला किया है। तो वो लोग उसकी यूनिवर्सिटी जा पहुंचते हैं और जैसा कि क्रिस्टोफर ने बताया था कि वो पूरी की पूरी रात अपनी यूनिवर्सिटी में ही था, लेकिन उसके दोस्तों ने साफ इनकार कर दिया कि जनाब ये उस रात तो यहाँ पर था ही नहीं। और दूसरी तरफ उसकी यूनिवर्सिटी में लगे हुए जब सीसीटीवी कैमरों को चेक किया जाता है तो उसमें एक पीली गाड़ी रात के टाइम इनकी यूनिवर्सिटी से बाहर निकलते हुए देखी जा सकती थी और ये गाड़ी किसी और की नहीं जबकि क्रिस्टोफर की ही थी। पुलिस वालों ने ये सारे ही सबूत उसके सामने पेश किए और उसके बाद ये बात बतानी शुरू की कि बेटा तुम जो ये केस को उलझा रहे हो, इन सारी हरकतों के कारण तुम्हारा ये केस और ज्यादा लंबा खिंच सकता है और सबूतों को छिपाने के चक्कर में तुम्हें और ज्यादा सजा मिल सकती है। तो तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम हमारे साथ कोऑपरेट करो और जो तुमने गलतियां की हैं उनके बारे में हमें अच्छे से बता दो। और इसी तरह जब पूछताछ चलती रहती है तो एक टाइम ऐसा भी आया जब उसने इस बात के लिए हाँ भर ली कि हाँ, इन सारी ही चीजों के पीछे वो खुद ही है और उसने खुद ने ही अपने माता-पिता के ऊपर हमला किया है। लेकिन वो ये सारी चीजें बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था, दरअसल उसके दिमाग में लगातार पिछले काफ़ी दिनों से अपने माता पिता के प्रति गुस्सा भरता जा रहा था, क्योंकि जब वो छोटा था तो अक्सर वो फेल हो जाया करता अपनी पढ़ाई में, जिसके कारण उसके घर वाले उसके ऊपर लगातार दबाव बढ़ाया करते थे कि तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पढ़ाई को देना चाहिए, तुम्हें अपनी ज़िंदगी में आगे अगर सफल होना है तो तुम्हें पढ़ाई करनी ही होगी। और इसी तरह के काफ़ी सारी बातें वो लोग मुझे सुनाया करते थे। मुझे बाहर घूमने का काफ़ी ज़्यादा शौक था और इन सारी चीज़ों में खर्चा काफ़ी ज़्यादा आने वाला था, तो मैंने पैसे का जुगाड़ कर लिया। दरअसल मैंने अपने पिता के ही नकली सिग्नेचर मारे और उनके नाम से काफ़ी सारा लोन उठा लिया। बाद में जब मेरे पिता को इस बारे में पता चलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हुए। मैंने अपने माता पिता से अपनी गाड़ी का लोन भरने के लिए पैसे लिए थे, मैंने उन्हें भी खर्च कर दिया और जब इस बारे में उन्हें पता चलता है और नकली सिग्नेचर वाली चीज़ों के बारे में जब उन्हें पता चलता है तो उन्होंने मेरे पास एक ईमेल भेजा, जिसमें ये बात वो लोग बोल रहे थे कि तुम्हें अपने आप को सुधारना होगा, अगर तुम इसी तरह से शरारतें करते रहोगे और इसी तरह से अपनी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करते रहोगे तो हम लोग अपनी प्रॉपर्टी में से तुम्हें कुछ भी नहीं देने वाले। इसी तरह की काफ़ी सारी धमकियां वो मुझे दिया करते थे। और ऐसा ही कुछ पंद्रह नवंबर की रात को भी हुआ था। मेरे पिता का मेरे पास कॉल आया था। मैं उस दिन काफ़ी ज़्यादा तंग हो चुका था कि पता नहीं मेरे घर वाले आखिरकार चाहते क्या हैं। मैं जिस भी चीज़ में खुश होता हूँ उन्हें उसी चीज़ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और उस रात मुझे इतना ज़्यादा गुस्सा आया था कि मैं अपनी गाड़ी उठाकर अपनी यूनिवर्सिटी से निकलता हूँ, यहाँ पर हमारे घर पर आता हूँ और अपने माता पिता के ऊपर हमला कर देता हूँ। मैंने करीबन दस से पंद्रह बार मेरे पिता के ऊपर हमला किया और दूसरी तरफ मेरी माँ का इसमें कोई भी दोष नहीं था, लेकिन वो इन सारी चीज़ों को देख रही थी, जिसके कारण हो सकता है कल को वो पुलिस के सामने जाकर इन सारी ही चीज़ों के बारे में बता देती, तो मैंने उनके ऊपर भी हमला कर दिया। लेकिन मैंने उनके ऊपर इतना ज़्यादा हमला नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ तीन चार मैंने उनके ऊपर हमले किए थे। और इसी हमले के कारण उसकी माँ का जबड़ा टूट जाता है, उसके सिर में भी काफ़ी ज़्यादा फ्रैक्चर आते हैं। और यही कारण था कि उसकी माँ आज के टाइम में कोमा से बाहर तो आ चुकी थी, लेकिन उस रात जब उसका बेटा उनके ऊपर हमला करने के लिए आया था, उस रात का उसे कुछ भी याद नहीं था। और आज के टाइम में वो अपने बेटे के लिए ही प्रोटेक्शन कर रही थी। उसने ये बात कही कि उसका बेटा ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता। वो पूरे तरीके से इस बात को भूल चुकी थी कि जब आखिरी टाइम में पुलिस वाले उसे यहाँ पर लेकर आए थे और जब थोड़ी सी ठीक हो चुकी थी, जब पुलिस वालों ने उससे ये बात पूछी कि आखिरकार उसके ऊपर हमला किसने किया, तो क्रिस्टोफर का नाम आते ही उसने हाँ भरी थी। लेकिन आज के टाइम में उसकी माँ के सिर पर जब ये चोट लगी थी तो वो इन सारी ही चीज़ों को बिल्कुल भूल चुकी थी। पुलिस वालों को जैसे ही इन सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है, पर्याप्त मात्रा में उन्हें सबूत मिल जाते हैं, तो वो लोग उसे लेकर कोर्ट में जा पहुंचते हैं। और कोर्ट में भी उसकी माँ उसकी बचाव करने की पूरी कोशिश कर रही थी। उसने ये बात कही कि सर ये मेरा बेटा है, ये ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता, जरूर आप लोगों को कोई गलतफहमी हुई होगी। लेकिन जज ने उसके इन सारे कारनामों को देखकर, सारे के सारे सबूतों को देखकर उसे उम्र कैद की सजा सुनाई और अगर उसे पैरोल पर भी बाहर आना हो तो 50 साल के बाद वो अप्लाई कर पाएगा। वैसे दोस्तों आप लोग इस केस के बारे में क्या कहना चाहेंगे? एक बच्चा जो कि गलत रास्ते पर जा रहा था, उसके माता-पिता सिर्फ और सिर्फ उसे समझाने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि जिंदगी काफ़ी ज़्यादा लंबी है और इसी तरह से अगर वो घूमता फिरता रहता है, लोन वगैरह लेता रहता है तो उसकी ज़िंदगी नहीं कटने वाली थी। और ज़रूर इसी तरह अगर वो जीता रहता तो उसकी ज़िंदगी में आगे चलकर समस्या आती और कोई भी माता-पिता ये बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि उनके बच्चे को फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम हो। वो सिर्फ अपने बेटे को समझा रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ क्रिस्टोफर उनकी बातों को कुछ ज़्यादा ही गलत वे में ले लेता है और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा भयंकर तरीके से उसने अपने माता-पिता की जान लेने की कोशिश की, जिसमें उसने अपने पिता को तो जान से मार ही डाला और उसकी माँ मरते मरते बची थी। लेकिन उसकी माँ को सारी की सारी जब चीज़ें बता दी गई थी, क्योंकि पहले तो वो भूल चुकी थी, लेकिन सारी चीज़ें पता चलने के बाद भी उसकी माँ अपने बेटे को बचाने की कोशिश करती है और जब तक उसका ये पक्का नहीं हो गया कि वो जेल में जाने ही वाला है, उसने अपने बेटे का पीछा नहीं छोड़ा। हर वो वकील को हायर कर रही थी जो कि उसके बेटे को बचा सकता था, लेकिन आखिरकार उसे जेल भेज दिया जाता है क्योंकि उसके कारनामे ही कुछ इस तरह के थे। वैसे दोस्तों आप लोग इस केस के बारे में क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसी तरह की नई नई इंटरेस्टिंग story सुनने के लिए offbeat podcast को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट मोहित को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए ट्विस्टेड केस के साथ।